हेलो बच्चा party, welcome back to the yet another session. और आज की क्लास में हम लोग अगेन कंटिन्यू करने वाले अपने फाइनल अकाउंट्स के जो क्वेश्चन हमारे चल रहे थे, और अब हम लोग लेवल थोड़ा ऊपर लेके गए हैं। एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन अब हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, जिसके अंदर एडजस्टमेंट थोड़ी सी अच्छी लेवल की आ रही है, ट्रिकी लेवल की आ रही है। ट्रायल बैलेंस के अंदर तो क्या ही दिया रहता है आइटम, भाई ट्रायल बैलेंस के अंदर के आइटम हम लोग ऐसे ही हवा में तीर छोड़ने टाइप का हम लोग डाल देते हैं सारे ट्रेडिंग अकाउंट, पीएनएल और बैलेंस शीट के अंदर। बट पॉइंट ये है, जब एडजस्टमेंट आती है भैया तब हो जाती है हालत खराब। वही हालत खराब को हमको सही करना है। पर एक बात मैं तुम लोग को बता दूं, पिछले क्लास से जो क्वेश्चंस मैं तुम लोग को करा रहा हूँ वो questions must repeat question category में आते हैं, तो तुम लोग को उन क्वेश्चंस को रिपीट करना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। और तुमको कोशिश करना है कि तुम इसको जल्दी सॉल्व करो। हम लोग तो थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी मिनट जितना टाइम लग रहा है उतना टाइम लेते हैं। क्यों? क्योंकि हम अभी समझा समझा के आपको बता रहे हैं। पर तुम लोग जब उसको इंडिविजुअल लेवल पे सॉल्व करोगे, you must take fifteen to twenty minutes और ट्वेंटी फाइव मिनट्स, और उसके अंदर में आपका सॉल्व हो जाना चाहिए, मतलब जल्दी सॉल्व करना है आपको, ठीक है। चलो लेट्स स्टार्ट। फॉर्मेट बना ले पहले भैया, पहले एडजस्टमेंट्स पढ़ लो, ठीक है। देखो, you are required to provide for depreciation on building five percent, machinery twenty five percent, furniture ten percent. अच्छा, तो बिल्डिंग मशीन फर्नीचर पे डेप्रिसिएशन जाएगा। बिल्डिंग मशीन फर्नीचर बोल रहा है provision for doubtful debt it's to be made five percent on debtors. तो ये रहे मेरे डेटर्स, इसमें प्रोविजन बनाना है। Mister R manager is entitled to commission of ten profit और टेन परसेंट on net profit after charging his commission. बस इसी वाले पॉइंट की वजह से वाला क्वेश्चन है आज, इसी वाले पॉइंट की वजह से क्वेश्चन है आज। Closing stock was not taken on thirty first March but on seventh of April. Oh my God, ये तो गड़बड़ी हो गई। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्लोजिंग स्टॉक इकतीस मार्च को मैंने नहीं लिया, तो कब ले लिए? सात अप्रैल को ले लिया, सात दिन बाद। मेरे को एक बात बताओ, सात दिन बाद क्लोजिंग स्टॉक वही होगा जो इकतीस मार्च के दिन था? फटाफट से सारे बच्चे बताओ, क्या क्लोजिंग स्टॉक अभी भी वही होगा जो पहले था? बोलो। इकतीस मार्च को जो क्लोजिंग स्टॉक था, सात अप्रैल को भी वही स्टॉक होगा क्या? नहीं, सात दिन में क्लोजिंग स्टॉक में चेंजेस आए होंगे, कुछ बिका होगा, कुछ खरीदे होंगे, कुछ बिका होगा, कुछ खरीदे होंगे। सात दिन के अंदर क्लोजिंग स्टॉक में कुछ ना कुछ चेंजेस तो होंगे। तो इस गड़बड़ी को अपने को सही करना पड़ेगा, ठीक है। बात समझ में आती है? Yes. Following transactions had taken place during the period from first April to सात अप्रैल। देखो अब क्वेश्चन ने बोला कि हम हेल्प भी करेंगे आपकी। क्वेश्चन ने क्या हेल्प किया? क्वेश्चन बोल रहा है कुछ ट्रांजेक्शन जो है वो हम आपको बता रहे हैं जो कि एक अप्रैल से सात अप्रैल के बीच में हुए हैं, ताकि हम लोग इसको करेक्ट कर सकें। क्या क्या हुए हैं? सेल्स हुई है ढाई लाख की, अच्छा इसको रिवर्स कर देंगे। परचेज हुआ है, इसको भी रिवर्स कर देंगे। सात अप्रैल को स्टॉक दे दिया है, अच्छा। And the rates of gross profit on sales बीस परसेंट है। इंश्योरेंस प्रीमियम जो मेंशन है ट्रायल बैलेंस में वो है रिस्पेक्ट ऑफ बिल्डिंग और मशीनरी, ये इसलिए बता रहा है ताकि हम लोग उसको लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम ना ट्रीट कर दें, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन मॉर्गेज लोन जो है वो आपको 31 मार्च 2018 तक का प्रोवाइड करना है, ठीक है। तो एडजस्टमेंट्स तो तुम लोगों को हल्की ही लगी होगी, एज सच कुछ टफ नहीं लग रही होगी। बताओ अपना पॉइंट ऑफ व्यू बोलने के लिए आप ओपन हैं। चलो trading and profit and loss account, इधर हम लोग बना लेते हैं बैलेंस शीट। चलो जी, हम्म, particulars, amount, particulars amount, liabilities amount, assets amount. ठीक है बच्चा पार्टी, ये हमने फॉर्मेट बना लिया है। अब लेट्स डू समथिंग, क्या आप करेंगे भैया? चलो अमाउंट्स लिखेंगे और क्या, देख लो 31 मार्च 2018 के लिए बना रहे हो, मतलब फाइनेंशियल ईयर 17-18 है। बिल्डिंग 5 लाख की है, मशीनरी 2 लाख, फर्नीचर 1 लाख, कैश एंड बैंक 1 लाख, 15% पर एनम लोन ऑब्टेन बाय मिस्टर आर ऑन 1/4/2017 मॉर्गेज ऑफ हिज बिल्डिंग 3 लाख, मतलब मॉर्गेज लोन सिंपल शब्दों में। कैपिटल 5,20,000, सन्ड्री डेटर्स 5 लाख, क्रेडिटर 4 लाख।
ओपनिंग स्टॉक एक लाख बीस हजार, परचेजेस पच्चीस lakh, sales thirty two lakh twenty thousand. Return है क्या? हाँ रिटर्न है। सेल्स रिटर्न एक लाख बीस हजार और परचेज रिटर्न एक लाख। ठीक है, डन, यस भैया। उसके बाद rent sixty thousand, establishment expenses एक लाख अस्सी हजार, इलेक्ट्रिक चार्जेस पंद्रह हजार, टेलीफोन चार्जेस दस हजार, Commission on sales debit side है, मतलब ये कौन सी वाली है अपनी एक्सपेंसेस वाली है, थर्टी थाउजेंड। इंश्योरेंस प्रीमियम दस हज़ार, बैड डेट बीस हज़ार, और bills receivable seventy five thousand. Bills receivable मतलब एसेट, ठीक है। Bills receivable is as good as debtors ना, bills receivable is as good as debtors. तो ट्रायल बैलेंस हमने खाली कर लिया है। क्या ब-, किसी भी बच्चे को ट्रायल बैलेंस खाली करने में कोई डाउट है? बताओ। नो भैया, आगे बढ़ो। बिल्डिंग डेप्रिशिएट कर दो पाँच परसेंट से, मशीन पच्चीस से और दस से, तो पाँच, पच्चीस और दस।
पाँच परसेंट, पच्चीस परसेंट और दस परसेंट। कितना कितना हो जाएगा ये? लो चलो निकाल दो फटाक से। Four lakh seventy five thousand, ये तो डेढ़ लाख हो जाएगा और ये हो जाएगा नब्बे हज़ार। टोटल कितना हो गया? Fifty, sixty, seven, seventy five, eighty five thousand का टोटल डेप्रीशिएशन हो गया। हम्म, it is something like this. Okay, easy one. Provision for doubtful debts provide करो फाइव परसेंट ऑन डेटर्स। कितने के डेटर्स भाई? भाई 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 डेटर में कोई एडजस्टमेंट है क्या भाई? बताओ। नहीं है तो पांच लाख के डेटर है, फ्लैट कितना हो जाएगा मेरा? प्रोविजन कितना हो जाएगा? फ्लैट पांच लाख के डेटर दिख रहे हैं, कोई एडजस्टमेंट नहीं दिख रही है, पच्चीस हजार हो जाएगा, बात खत्म। जब इतनी इतनी एडजस्टमेंट आती होगी बच्चे सोचते होंगे इतना इजी भी हो सकता था क्या? हाँ बिल्कुल हो सकता था। डाउटफुल डेट्स पच्चीस हजार। ओके, नेक्स्ट मैनेजर्स कमीशन को अपने को होल्ड करके रखना पड़ेगा, मैनेजर्स कमीशन क्योंकि लास्ट में ही निकल सकता है। क्या होता है वो मैं बताऊंगा। क्लोजिंग स्टॉक टेकन ऑन इकतीस मार्च बट ऑन सात April. Following transaction take place during the period from first April. देखो हुआ क्या, मैं तुम लोगों को एक बार टाइमलाइन के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ। क्या हुआ कि मेरा क्लोजिंग स्टॉक मैं ऑफिशियली कब लेता हूँ? इकतीस मार्च को, है ना। बट मेरा क्लोजिंग स्टॉक मेरे को सात अप्रैल का दिया हुआ है एक लाख अस्सी हजार क्वेश्चन में। तो मेरे को एक बात बताओ, यहां से यहां के बीच में कुछ ट्रांजेक्शन हुए होंगे, यस और नो? सात दिन में भाई तुम्हारे स्टॉक में कुछ चेंजेस आए होंगे कि नहीं आए होंगे? आए होंगे। तो मुझे क्या करना पड़ेगा इस दौरान यहां से यहां तक जो भी, यहां से पूरा वहां तक जो भी ट्रांजेक्शन हुए उनको रिवर्स करना पड़ेगा ताकि मेरे को यहां वाला क्लोजिंग स्टॉक मिल जाए। क्या मिल जाए? यहां वाला क्लोजिंग स्टॉक। तो क्या करेंगे? ऑब्वियसली मेरे को बताओ कॉमन सेंस से क्या करेंगे? अगर इस दौरान कुछ परचेज हुई होगी तो उसको माइनस कर देंगे। देखो मैं रिवर्स जा रहा हूं ना, अगर इस दौरान कुछ परचेज हुई होगी तो माइनस कर देंगे उसको।
है ना, कुछ परचेज हुआ होगा, कुछ एडिशन हुआ होगा तो उसको माइनस कर देंगे, और अगर कोई सेल हुआ होगा इस दौरान तो अपन उसको वापस ऐड बैक कर देंगे। बस इतना ही करेंगे ना, जो ऐड हुआ है उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, जो सब्ट्रैक्ट हुआ उसको ऐड कर देंगे। बहुत सही बात, ठीक है। तो परचेस ऐड हो गया होगा तो उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, और सेल्स सब्ट्रैक्ट हो गया होगा तो उसको वापस से क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। क्लियर? तो चलो अब ढूंढते हैं परचेज और सेल्स। मेरे को क्वेश्चन में कुछ दिया हुआ है क्या? तो देखो क्या दिया है क्वेश्चन में, सेल्स दी हुई है ढाई लाख की और परचेज दिया हुआ है डेढ़ लाख का। तो ये देखो डेढ़ लाख का परचेज हो गया, ढाई लाख की सेल्स हो गई। बट एक दिक्कत है, क्या दिक्कत है? मेरा क्लोजिंग स्टॉक कॉस्ट पे होता है, मेरा परचेज भी कॉस्ट पे होता है, पर मेरी सेल्स कॉस्ट पे नहीं होती है। बोलो, है ना ये दिक्कत? दिक्कत है कि नहीं कि मेरी सेल्स कॉस्ट पे नहीं होती, तो सेल्स को कॉस्ट पे लाना पड़ेगा। उसके लिए क्या क्वेश्चन मेरे को कोई हिंट कर रहा है? The rate of gross profit on sales twenty percent, question hint कर रहा है, क्वेश्चन हिंट कर रहा है। तो मेरा जो सेल्स हुआ है ढाई लाख का, इसके अंदर ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट छुप के बैठा है, तो प्रॉफिट को हटा दो, प्रॉफिट को हटा दो, कॉस्ट कितनी आ गई? ढाई लाख माइनस ट्वेंटी परसेंट, दो लाख कॉस्ट आ गई। क्लियर सबको? तो अब बताओ मेरा क्लोजिंग स्टॉक कितना होगा इकतीस मार्च को, बताओ। एक लाख अस्सी हजार माइनस डेढ़ लाख प्लस दो लाख, मेरा क्लोजिंग स्टॉक होगा दो लाख तीस हजार। क्लियर? बोलो, दो लाख तीस हजार मेरा क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा। तो यहाँ पर अपन वर्किंग दिखा देते हैं प्रॉपर एंड दैट्स इट। तो दो लाख तीस हजार मेरे को क्लोजिंग स्टॉक मिल गया। तो लिखते हैं हम यहाँ पर बाय क्लोजिंग स्टॉक दो लाख तीस हजार।
क्लोजिंग स्टॉक दो लाख तीस हजार। क्लियर सबको? बोलो ये वाला पॉइंट क्लियर है? यस। इसके बाद बोल रहा है interest on mortgage loan provide करो इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह तक। चलो इंटरेस्ट ऑन मॉर्गेज लोन किधर है? एक चार दो हजार सत्रह को लोन लिया था, मतलब पूरे साल का इंटरेस्ट लगेगा। पूरे क्वेश्चन में अगर तुम ध्यान से देखोगे इंटरेस्ट मैंने दिया ही नहीं है, एक रुपए का इंटरेस्ट अभी तक नहीं दिया है, तो पूरा पूरा इंटरेस्ट मेरे को फिर से देना पड़ेगा, पूरा पूरा इंटरेस्ट मेरे को देना पड़ेगा। तो तीन लाख का निकाल लो भाई, पंद्रह परसेंट कितना होता है? फोर्टी फाइव थाउजेंड, और यही जाएगा outstanding interest on loan forty five thousand. ठीक है, एंड दैट्स इट, हो गया। बस इतना ही था इस क्वेश्चन में मसाला। ग्रॉस प्रॉफिट कितना आ रहा है बच्चे बताओ? आठ लाख दस हजार आ रहा है क्या? आठ लाख दस हजार आ रहा है भैया। चलो नेट प्रॉफिट कितना आ रहा है बताओ? माइनस थ्री लाख थर्टी थाउजेंड आ रहा है, but this net profit is still going to be change. क्यों स्टिल गोइंग टू बी चेंज? क्योंकि there is a concept in the question which is given as managers commission. अब एक बात तुम लोग हमेशा ध्यान रखना कि कभी भी फाइनल अकाउंट के क्वेश्चन में जब मैनेजर्स कमीशन दिया रहेगा तो वो हमेशा मतलब 99% टाइम में वो बोलेगा managers commission is to be provided on net profit. क्यों? क्योंकि हम लोग मैनेजर को टारगेट देते हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कि अगर आप इतना प्रॉफिट इस साल हमको अर्न करके दे दिए, कमा के दे दिए, तो हम प्रॉफिट का इतना परसेंट हिस्सा आपको दे देंगे। इसलिए हमेशा वो नेट प्रॉफिट पे होता है। तो मेरे को एक बात बताओ, ये मेरी नेट प्रॉफिट आई है, इस पे से मेरे को अभी मैनेजर को कमीशन भी देना है, तो ये मेरा फाइनल नेट प्रॉफिट होगा क्या? ये मेरा फाइनल नेट प्रॉफिट होगा? नहीं होगा। ठीक है, तो ये मैनेजर्स कमीशन देने के ना दो तरीके होते हैं। कौन से दो तरीके? पहला तरीका, बिफोर चार्जिंग सच कमीशन।
या सिंपल शब्द में ब्रैकेट में लिख देता हूँ नॉर्मल वे। नॉर्मल जैसे मान लो नॉर्मली मैं तुमको बोल रहा हूँ दस परसेंट ऑफ नेट प्रॉफिट दे दो, पांच परसेंट ऑफ नेट प्रॉफिट दे दो, बीस परसेंट ऑफ नेट प्रॉफिट दे दो, नॉर्मल। और जैसे तुम लोग निकालते हो तुम वैसे ही निकाल दोगे, ठीक है। जैसे मान लो यहां पर मेरे को तीन लाख तीस हजार दिया हुआ है, मैं बोला दस परसेंट ऑफ नेट प्रॉफिट, तो थर्टी थ्री थाउजेंड तुम मैनेजर्स कमीशन दे दोगे, बात खत्म। नॉर्मल तरीका जो होता है उसको अपन बोलते हैं बिफोर चार्जिंग सच कमीशन। फिर एक तरीका आता है जो तुमको नया सीखना है, वो है आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन। अभी आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन कैसे निकलता है? जैसे अपने पास अमाउंट कितने का है, तीन लाख तीस हजार का, हमको कितना कमीशन देना है मैनेजर को, दस परसेंट का देना है। लेकिन जब आप डिनोमिनेटर लोगे तो डिनोमिनेटर में अपन क्या लेते हैं, परसेंटेज निकालने के लिए हंड्रेड लेते हैं। यहां पर आपको हंड्रेड में प्लस कर देना है वो रेट जो आप उसको दे रहे हो डिनोमिनेटर में। मतलब भैया ऐसे देखो, अमाउंट में आपको मल्टीप्लाई तो करना है रेट, पर जब आप डिवाइड करोगे तो आप हंड्रेड प्लस रेट लेके डिवाइड करोगे। क्या फर्क आया? यहां पर हम कर रहे थे अमाउंट इंटू रेट अपॉन हंड्रेड कर रहे थे। क्या आपको डिफरेंस दिख रहा है दोनों में? बिफोर चार्जिंग और आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन में आपको डिफरेंस दिख रहा है फॉर्मूले में? इसमें आपको नॉर्मल करना है बेटा, रेट अपॉन हंड्रेड, इसमें आपको रेट अपॉन हंड्रेड प्लस रेट कर देना है, ठीक है। अब बात उठती है भैया ये आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन होता क्या है, तो सुनना, <clears throat> हम लोग ऐसा बोलते हैं कि हम आपको नेट प्रॉफिट का इतना percent amount as a commission दे देंगे, but that is also after deducting your commission. मतलब वो जो नेट प्रॉफिट आएगा आपका, अब मेरे को बताओ मैनेजर कमीशन भी मेरा एक्सपेंस है कि नहीं, फटाफट से बताओ, लॉजिकल वे में बताओ, मैनेजर कमीशन भी मेरा एक्सपेंस है, यही आएगा बेटा, पीएनएल में ही आएगा। मैं लिख देता हूं देखो, टू मैनेजर्स कमीशन, ये भी मेरा एक्सपेंस है, ये पीएनएल में ही आएगा। तो हम लोग बोलते हैं कि हम आपको बोले थे नेट प्रॉफिट का हम आपको दस परसेंट देंगे, बट सर नेट प्रॉफिट तो आपका कमीशन माइनस करने के बाद आएगा ना, ओरिजिनल, ओरिजिनल नॉट शत प्रतिशत ओरिजिनल नेट प्रॉफिट कब आएगा? आपका कमीशन माइनस करने के बाद आएगा। बोलो हाँ, बोलो, है ना, नेट प्रॉफिट तो कमीशन माइनस करने के बाद आएगा। तो मेरे को एक बात बताओ, ये जो तीन लाख तीस हजार रुपए है, इसके अंदर दो आइटम है क्या? एक मैनेजर का कमीशन और एक नेट प्रॉफिट। फटाफट से सारे बच्चे मेरे को बोलेंगे हाँ। इसके अंदर दो आइटम है ना, मैनेजर का कमीशन। बेटा आज एक बार मैं रीजन बताऊंगा बस इस फॉर्मूले का, ठीक है। मैनेजर का कमीशन, नेट प्रॉफिट दोनों इसके अंदर घुस के बैठा है। तो अगर आप एज्यूम कर लो, एज्यूम करने बोल रहा हूं, हमेशा मैं तुम लोगों को क्या बोलता हूं, क्वेश्चन में जिसके ऊपर परसेंट दिया रहता है उसको एज्यूम कर लो। तुमको दिया है टेन परसेंट ऑफ नेट प्रॉफिट दिया है, तो नेट प्रॉफिट को क्या एज्यूम करोगे बोलो? मैं हमेशा बोलता हूं ना, जिसके ऊपर परसेंट दिया रहता है उसको हंड्रेड एज्यूम किया करो। तो नेट प्रॉफिट को क्या एज्यूम करोगे?
हंड्रेड। वेरी गुड। तो अगर मेरा नेट प्रॉफिट हंड्रेड है तो कमीशन कितना होगा बच्चों? कमीशन कितना होगा? टेन परसेंट ऑफ हंड्रेड होगा, यानी कि दस, दस। तो मेरे को फटाफट से सारे बच्चे एक बात बता देंगे, क्या इसके अंदर hundred net profit plus commission ten दोनों मिला के तीन लाख तीस हजार है? जल्दी से मेरे को बता दो, दोनों मिला के तीन लाख तीस हजार है? यस। तो कहना इसे hundred and ten is equal to three lakh thirty thousand है, बोलो। Yes, hundred and ten is equal to three lakh thirty thousand है। तो ये three lakh thirty thousand represent कर रहा है हंड्रेड एंड टेन को, पर मुझे कितना चाहिए है? मुझे तो टेन परसेंट बस चाहिए ना। मेरा, मेरे को फटाफट से बताओ कमीशन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? टेन को। तो अगर मुझे टेन परसेंट वाला पोर्शन चाहिए तो मैं क्या करूंगा? थ्री लाख थर्टी थाउजेंड रिप्रेजेंट कर रहा है हंड्रेड एंड टेन को, मुझे टेन परसेंट चाहिए। या फिर ऐसा बोल लो थ्री लाख थर्टी थाउजेंड रिप्रेजेंट कर रहा है हंड्रेड एंड टेन को, मेरे को हंड्रेड वाला पोर्शन निकाल के दे दो। अगर ये पोर्शन निकालोगे तो नेट प्रॉफिट मिल जाएगा, अगर ये पोर्शन निकालोगे तो कमीशन मिल जाएगा। आई बात समझ में? तो इस थ्री लाख थर्टी थाउजेंड के अंदर दो पोर्शन है, एक है नेट प्रॉफिट पोर्शन, एक है कमीशन पोर्शन। आपको जो पोर्शन चाहिए ऐसे करके निकाल लो, आपको जो पोर्शन चाहिए, आपको टेंथ पोर्शन मेरे को बताओ ना, थ्री लाख थर्टी थाउजेंड रिप्रेजेंट कर रहा है हंड्रेड एंड टेन को, थ्री लाख थर्टी थाउजेंड रिप्रेजेंट कर रहा है हंड्रेड एंड टेन को, तो टेन परसेंट रिप्रेजेंट कर रहा है वो कितना अमाउंट आएगा, ऐसे निकलेगा। और हंड्रेड परसेंट रिप्रेजेंट कर रहा है वो कैसे आएगा, ऐसे आएगा, बात खत्म। तो ये उसके पीछे का रीजन होता है कि जब मैं आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन बोलता हूं तो मैं बोलना चाह रहा हूं कि मुझे मैनेजर की कमीशन माइनस करने के बाद जो नेट प्रॉफिट आएगा उस प्रॉफिट का दस परसेंट मैनेजर को देना है, पर वो प्रॉफिट तो मेरे को तब पता चलेगा जब मैनेजर की कमीशन आएगी। अब मैनेजर की कमीशन तो नेट प्रॉफिट के बाद आएगी, तो ये तो एक साइकिल हो गई ना, फंस गया मैं उसमें, कैसे निकलेगा? तो वो ऐसे निकलेगा लॉजिक से कि ten percent of net profit managers commission है, नेट प्रॉफिट अगर सौ है तो मैनेजर कमीशन एक सौ दस है, ये पोर्शन रिप्रेजेंट कर रहा है दोनों को, तो ये हंड्रेड एंड टेन को रिप्रेजेंट कर रहा है फिलहाल मेरे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग। अगर फाइव परसेंट होता तो ये हंड्रेड एंड फाइव को रिप्रेजेंट करता, अगर ट्वेंटी परसेंट होता तो ये हंड्रेड एंड ट्वेंटी को रिप्रेजेंट करता, ठीक है। तो ये उसके पीछे का रीजन है। क्या सबको रीजन क्लियर है, ऐसा हम क्यों करते हैं, बोलो। अभी एक और चीज दिखाऊंगा वैसे तुम लोग को। तो ये आ जाएगा मेरा थर्टी थाउजेंड और ये आ जाएगा मेरा थ्री लाख, ठीक है। तो अब चलो मैनेजर्स कमीशन हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं थर्टी थाउजेंड, और जो रिवाइज्ड नेट प्रॉफिट आएगा वो आएगा थ्री लाख। अब फटाफट से सारे बच्चे मेरे को बताओ, क्या मैनेजर को exactly ten percent of net profit मिल गया? क्या मेरा पर्पस सॉल्व हो गया?
देखो ना, ऑटोमेटिक मैनेजर को एग्जैक्ट टेन परसेंट मिला है, ठीक है, एग्जैक्ट टेन परसेंट मिला है। क्यों? क्योंकि मेरा पर्पस ही यही था कि मैं मैनेजर को बोला था कि भाई नेट प्रॉफिट का ही दस परसेंट दूंगा, इसलिए आफ्टर चार्जिंग बोले तो ऐसा आ गया। ठीक है, चलो अब इसको क्लोज कर दो, बैलेंस शीट में आ जाओ, लिखो प्लस नेट प्रॉफिट आठ लाख बीस हजार। सारे आइटम हमने बाहर निकाल दिए ना, हाँ चलो बैलेंस शीट का टोटल निकाल दो। Fifteen lakh sixty five thousand, fifteen lakh ninety five आ रहा है, कुछ आइटम मिस हो गया हमसे। अच्छा मैनेजर्स कमीशन ही तो मिस हुआ है। ओके मैनेजर्स कमीशन अभी के लिए आउटस्टैंडिंग है ना, आज ही तो निकालें, तुरंत थोड़ी ना कैश में दे देंगे, है ना, आज ही निकाले तुरंत कैश में नहीं दे देते, अभी आउटस्टैंडिंग में पड़ा रहेगा, अगले साल देंगे। ठीक है बच्चों, डन। मैनेजर्स कमीशन तुम लोग को क्लियर है? और बेटा क्वेश्चन में डायरेक्ट दिया रहेगा तब तो कोई बात ही नहीं रहेगी, डायरेक्ट दिया रहा तब तो कोई बात ही नहीं रहेगी, जब आफ्टर चार्जिंग बोलेगा तब ऐसे करना है। मैं एक बार पढ़वा भी देता हूं तुम लोग को, लिखा हुआ था क्वेश्चन में, ten percent on net profit after charging his commission, मतलब उसकी खुद की कमीशन चार्ज करने के बाद। तो तुम लोग को मैनेजर्स कमीशन वाला पॉइंट अगर क्लियर है तो फटाफट से इसको नोट डाउन कर लो। ठीक है बेटा, चलो क्लोजिंग स्टॉक वाला भैया एक बार और बता दो। लो मैनेजर्स कमीशन वाला तो पहले तुम देख लो एक बार। ठीक है, क्लोजिंग स्टॉक वाले में बेटा ये सीन था कि मेरे को इकतीस मार्च का स्टॉक ना देते हुए सात अप्रैल का स्टॉक दे के रखा था, तो मेरे को तो <coughs> एक्सक्यूज मी, तो मेरे को तो वापस से भाई इकतीस मार्च का स्टॉक चाहिए ना, मैं तो इकतीस मार्च को क्लोजिंग स्टॉक लिखता हूँ ना। तो जो सात अप्रैल, एक अप्रैल से लेकर यहां से लेकर सात अप्रैल तक जो भी ट्रांजेक्शन प्लस या माइनस हुए हम उसको रिवर्स कर देंगे। तो मेरे को यहाँ का क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ था एक लाख अस्सी हजार, इसके अंदर यहां से यहां तक परचेजेस ऐड हुए होंगे तो हम उसको माइनस कर देंगे, और यहां से यहां तक सेल होके स्टॉक कम हुआ होगा तो हम लोग उसको वापस ऐड बैक कर देंगे। बस एक चीज का हमको ध्यान रखना है कि क्लोजिंग स्टॉक भी कॉस्ट पे होता है, परचेज भी कॉस्ट पे होती है, बट सेल्स जो है वो सेलिंग प्राइस पे होता है, तो मेरे को उसको कॉस्ट पे लाना पड़ेगा। तो ढाई लाख की सेल्स थी, इसके अंदर बीस परसेंट प्रॉफिट इंक्लूडेड था, तो ये बीस परसेंट मैं उड़ा दिया तो दो लाख रुपए कॉस्ट आ गया मेरा सेल वैल्यू का, जो सेल्स हुए हैं गुड्स उसका कॉस्ट आ गया। तो मैंने कॉस्ट को कंसिडर किया, तो ये देखो परचेस को मैंने उड़ा दिया, सेल्स को मैंने वापस डाल दिया और मेरे को क्लोजिंग स्टॉक मिल गया जो मेरा इकतीस मार्च को था। Is it clear to you all?
बोलो। ओके चलो next question, next question, next question, next question, question homework में जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है भाई, क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है, फायर इनकर्ड वाली एडजस्टमेंट दी हुई है, वही आग लग जाती है, इंश्योरेंस क्लेम मिल जाता है, ठीक है। बस ये याद रखना, जनरल गुड्स जले तो कहाँ जाते हैं, फटाफट से बताओ, जनरल गुड्स में आग लगती तो कहाँ जाते हैं? आग लग गई, लॉस बाय फायर कहाँ जाता है? परचेज से माइनस कर देते हैं या फिर ट्रेडिंग में क्रेडिट साइड, जहाँ तुम्हारा मन, परचेज से माइनस कर दो या ट्रेडिंग में क्रेडिट कर दो, दोनों एक ही मतलब है, ठीक है। जितना इंश्योरेंस क्लेम मिल गया खुशी खुशी रख लो, और जितना नहीं मिला पीएनएल में डेबिट कर देना। बैड डेट्स का दिया हुआ adjustment, provision for doubtful debts और डिस्काउंट आती है हमको। छह सौ, छह हजार के गुड्स जो है उसका रिकॉर्डेड एंट्री पास नहीं हुई है, तो 6000 के गुड्स की एंट्री पास करेंगे, परचेज में ऐड और क्रेडिटर में ऐड कर देंगे। बोलो यही करेंगे ना, परचेज में भी ऐड कर देंगे, क्रेडिटर में भी ऐड कर देंगे, 6000 के गुड्स की रिकॉर्डिंग नहीं हुई है, ठीक है। हाँ तो भाई भैया इंश्योरेंस का पैसा 10 अप्रैल को मिल रहा है, तो तब तक इंश्योरेंस कंपनी के नाम से दिखा देना, है ना, तब तक इंश्योरेंस कंपनी के नाम से दिखा देना जब तक पैसा नहीं मिल जाता। चलो नेक्स्ट, ऋषभ लेके जा रहा है 2000 के गुड्स पर्सनल यूज के लिए आता है, डेप्रीसिएशन चार्ज करना हमको बहुत अच्छे से आता है, इंश्योरेंस प्रीपेड है, प्रीपेड इंश्योरेंस क्या हमको अच्छे से आता है? फटाफट से बताओ, क्या ये एडजस्टमेंट्स ऑलरेडी डील कर चुके हैं हम लोग पहले कभी क्वेश्चन में? यस कर चुके हैं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये वाला क्वेश्चन होमवर्क में जा रहा है। ये वाला क्वेश्चन देखो, closing stock taken for personal use, machinery 35,000 wrongly written off against PNL account, this asset brought into account. नहीं, ये वाला मैं करवा रहा हूँ। चलो ये एक एडजस्टमेंट मिल गई मेरे को, जिसने मेरे को फील कराया कि ये क्वेश्चन मुझे सॉल्व करवाना चाहिए। चलो बेटा जी।